बुन्मोनी बच्चों, आज मैं हिंदी व्याकरन में आपको शब्द के बारे में बता ले जाएंगे सबसे पहले हम देखें के शब्द क्या है या सब के परिखाशा हूं कैसे दे सकते हैं सब किशे करते हैं वर्मोन के सार्थक समू को शब्द कर दें यदि कोई शब्द व्युमिन वर्मोन से बित कर बना है और उन वर्मोन के में दे जो बना हुआ शब्द है उसका कोई मेंग निगले या अर्थ को शब्द हो तो वह क्या करना है शब्द कर लाता है अर्थ के आधार पर शब्द का वर्विकरन है, रचना के आधार पर शब्द का वर्विकरन है, उत्पत्ती के आधार पर शब्द का वर्विकरन है और प्रयोग के आधार पर शब्द का वर्विकरन है अब हम अलग-अलग अधारों का शब्द का वर्विकरन देखीए सबसे पहले हम देखते हैं अर्थ के अधार पर शब्दों का पर्वी करें अर्थ के अधार पर शब्द को दो वर्वों में रखा गया है या सब्द के दो भेल अर्थ के अधार पर शब्द के दो भेल है शार्थक सब्द और धिर्वतक सब्द सार्थक सर्थक किसको कहते हैं अर्थ पूर्ण शर्थों को सार्थक शर्थ कहा जाता है ऐसे सर्थिस्ता कोई मीनिंग हो अर्थ उसको कहते हैं अर्थ को शर्थ और अर्थ को शर्थों को ही हम कहते हैं सार्थक शर्थ जैसे फूर्ण ये वर्ण हैं वर्मों के बेर से लए हैं और इनका मीनी निकलता है, अर्थ निकलता है, खूल या पत्ते ये अर्थ को शर्ड हुए इसके अंदरगत, सार्थक शर्ड के अंदरगत बहुत सारे शर्ड आते हैं जिसका कोई अर्थ नाम उसको कहते हैं अर्ध ही तो अर्ध ही शर्दों को जैसे यहां पर उदारर हुँ हम देख सकते हैं चाय वाई, हम फोल चलती बासा में करते हैं चाय वाई हो गया, इसी तरह से चाय आओ है यहां पर चाय तो यह सार्थक सब्ध है लेकिन वाई सब्ध तक कोई अर्थ नहीं गई यह वाई छो है, वो निर bulbsक्ष sparked है यहां पर वाई, खाना वाणा, टेसर नहीं देखे हैं खाना तो साथ सब्ध्या लेकिन वाणा जो है वो निर Mother को सब्धर्या अब हम लोग देखे ऐसे शब जिनको खंड करने या कुड़ा करने पर उनका कोई अर्थ ना उखलता है, अगर शब को हम खंड कर देते हैं, तो उसका कोई अर्थ नहीं रख जाता है, जैसे यहाँ पर पानी, पानी शब को यदि हम खंड कर देते हैं, तो उसका अलग-अलग कोई मतलब नहीं नि इनका खण्ड करने पर उनका तो एक अर्थ में वे उन सम्को पूर शर्थ करते। यौजिक सब क्या है जिन शब्दों में दो शब मिले हुए होते हैं और उनको खंड करने से उनका अपना अलग अलग अर्थ बोध होता हूँ हैं जिन दो येवर्व सब्दों है ये दो शब्दों के अलग अलग अलोग निया सुद्ध के जैसे कूस्तक अर्थ किताब और अलग अल्ग है घर तो इन दोनों को अगर हम इसको पुकुडा यहन के तो दोनों पा अलग-अलग पखना आपना करत नहीं का उसी तरह से हम देखेंगे योगरूर सब्ड योगरूर सब्ड इसको कहते हैं जब दो या दो से अधिक शक्तों से बने शक्त जो किसी विशेश अर्थ में प्रयोग किये जाता है, शक्त तो बना हुआ है, दो या दो से अधिक शक्तों से बिलकर बना है, लेकिन उस शक्त का प्रयोग, दो या दो से अधिक शक्तों से बिलकर बने शक्त का प्रयोग, किसी इस विसेश कर्द के जिए महने आपक क्ते हैं लेकिन यह द्लीम्द शड़ के प्रयूग किया जाना है और और गम किन में वाण जल में गहने वाला जल में पुपन होने वाला जलत लेकिन यहाँ पर यह विशेस अर्थ लिया गया है किसके लिए कमल के लिए जलत शब कहा गया है किसके लिए कमल के लिए तो यह कमल शब किरके लिया गया है विशेस अर्थ में जलत शब तो ये कहलाते हैं योग्रूण सब। तो रशणाक के अधार पर पंद रेव confessed योग इक अपईया ओदेखते हैं उत्पत्ति के अधार पर सब्ध को पांच भाभों में बाठा दख है या पांच भेट पहला है तक्संद, दूसरा है तक्भाशन, तिसरा है देशनसद, देशनसद और संकर्षन. आई आपको गलागर देखेंगे तक्संद सब इसको देखें. संस्कृत भाशा के शब जो अपने मूल रूप में ही हिंदी भाशा में प्रयोग में आते हैं. संस्कृत भाशा के सब्ध हैं, लेकिन वे संस्कृत भाशा के जिस रूप में हैं, मूल रूप में, उसी रूप में हिंदी भाशा में प्रयोग में लाया जाते हैं. उनको कहते हैं अधसम सब्ध. जैसे पुष्ट. पुष्ट संस्कृत सब्ध है, लेकिन इसको हिंदी भाश प्रयोपी लाया जाता है, तो ये कहलाते हैं तग्सम सब्ध, तग्व सब्ध क्या है? संस्क्रिप का हिंदी रुपांगरिक भूद या शब्ध, संस्क्रिप भाशा के सब्ध को प्रांस्रेट करके उसको हिंदी में लिखा जाता है, तो वो कर लाते हैं तग्व हो शब्ध, जैसे यहां पुष्ट तो हम दो ब्रांस्रेट करें करके क्या कहेंगे? food संस्क्रित में इसको पुष्ट कहा जाता है इसका तद्धोशक्या हो गया? food यहां पर नेट्र है नेट्र संस्क्रित जड़ है और इसका हिंदी उत्धिया है aant तो ये नित्र का तद्धो शब्ध हो गया आथ और उसका तद्धो शब्ध हो गया फूर अब अगे देशल सब्ध देशल सब्ध किसको कहते हैं जब अपने ही देश की भाषा से ये वे शब्ध को हिंदी भाषा में प्रयोग मिलाते हैं अपने देश की भाषा के शब्दों को हिंदी भाषा में प्रयोग में लाया जाता है तो उनको कहते हैं देशत सच जैसे पगडी, लोटा, आदी ये सब्द हिंदी भाषा में अपने देश के भाषा से जिये वे शब्द है और इनको हिंदी भाषा में प्रयोग में ला जाता है। विदेशत सच क्या है। विदेशी भाषा से लिये गए शब्ट को हिंदी भाषा में प्रयोग किया जाता है। जैसे स्कूल, अंग्रेजी भासा में दिया है, स्कूल और स्टेशन, लेकिन इन भारते के शब्दों को हम लोग हिंदी भासा में इस रूप में प्रेयों में लाते हैं, तो उन शब्दों को, विदेशी शब्दों को, विदेशी भासा के शब्दों को हिंदी भासा में प्रे को मिलाकर दो भाषा के सब्द को मिलाकर बनेवे शब्द को संकर सब्द करते हैं तो उसको संकर सब्द करते हैं जैसे रेल गारी रेल अलग है गारी अलग है तो ये अलग अलग भाषा से लिये हुए दो भाषाओं से लिये हुए के बनेवे शब्द है रेल गारी लिकट घर प्रयोंग के आधार पर शब्द के दिने हैं विकारी शब्द और आविकारी शब्द प्रयोंग के आधार पर ये विकारी और आविकारी शब्द क्या है विकारी शब्द किसको कहते हैं जब लिंग वचन कारण और कारण के कारण जो शब्द बदलते हैं या बदलने वाले शब्द को क्या कहते हैं विकारी शब्द रते हैं अगर शब्द लिंग बचन और कारण और कारण के कारण बदल जाता है अगर कारण बदलता है तो वो शब्द बदलता है लिंग बदलता है तो वो शब्द बदलता है काल बदलता है तो वो शब्द बदलता है तो ऐसे सब्द को हमकों कहते हैं विकारी शब्द लिंग वचन कारण और काल के कारण बदलने वारे शब्द को विकारी शब्द लदेने जैसे उदाहन नहीं आपकर लड़का लड़का अगर हम इसका लिंग बदल देते हैं तो होता है लड़की और इसका वचन बदल देते हैं तो होता है लड़कियां तो इस तरह से ये क्या कहनाते हैं विकारी शब्द अब आग विकारी शब्द क्या है जिन शब्दों के रूप कभी नहीं बदलते किसी भी कारण से लिंग वचन कारण और कार के बदलने से जिन शब्दों का परिवर्तन नहीं होता है वे किसी भी रूप में परिवर्तित नहीं होते हैं उन्हें करते हैं आविकारे शब्द जैसे यहां महां आज कर यह ऐसे शब्द हैं और भी बहुत सारे सब्द हैं जो कभ अगे भी किसी भी परिस्ति में बगलते नहीं हैं तो ऐसे सब्दों करते हैं अविकारी शब्द बच्चों ये था शब्द और शब्द के भेद विमिन आधालों पर आज के लिए हम लोग इस पार्ट को यहीं खत्म करते हैं तन्यवाल